हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल अज देखे आपके लिए एक और प्यारा सा डेजाइन लेके आई हूँ इस डेजाइन के लिए हमें चार के गुणा में कुंदे चाहिए चार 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 और दो कुंदे एक्स्ट्रा तो चलिए शुरू करते हैं एज स्टिच इसे उतार लेंगे दागा अपनी तरह तीन कुंदे उल्टे दागा पीछे एक में से तीन बनाएंगे एक बार सीधा बना लिया एक बार दागा लपेट लिया एक बार फिर से सीधा बना लेंगे यह तो एज स्टिच है इसे छोड़के यही कुंदे रिपीट करने हमें तीन उल्टे और एक में से तीन कुंदे बनाएंगे दागा अपनी तरह तीन कुंदे उल्टे दागा पीछे एक से तीन बनाएंगे दागा अपनी तरह तीन कुंदे उल्टे उल्टे से लाएंगे यह स्टिच इससे उतार लेंगे यह जो हमने एक से तीन किये थे इन्हें अब उल्टा बनाएंगे हम एक दो और तीन तीन कुंदे उल्टे दागा पीछे और यह जो इस साइड हमने उल्टे बनाए थे इन्हें आब हम सीधा बनाएंगे तीन कुंदे सीधे इसे छोड़के तीन कुंदे उल्टे और तीन कुंदे सीधे यही रिपीट होंगे दागा पनी दरफ तीन कुंदे उल्टे दागा पीछे तीन कुंदे सीधे दागा पनी दरफ यह स्टीज को उल्टा बना लेंगे सीधी साइड इसे उतार लेंगे दागा अपनी तरफ यह जो तीन उल्टे बनाए थे यह उल्टे बनेंगे दागा पीछे यह जो हमने एक से तीन किये थे इन्हें हम सीधा बनाएंगे दागा अपनी तरफ तीन कुंदे उल्टे दागा पीछे तीन कुंदे सीधे दागा अपनी तरफ तीन कुंदे उल्टे दागा पीछे तीन कुंदे सीधे एस्टिज को भी सीधा बना लेंगे चोथी सलाई उल्टे साइड यह उतार लिया और इन तीन का हम एक करेंगे जो हमने पहली सलाई में एक से तीन किये थे उन्हें हम अब एक तीन से एक कर लेंगे दागा पीछे यह जो हमने उल्टे बनाए हुए इनने इस साइड सीधा बनाएंगे यह पैटर्न रिपीट होगा तीन से एक करेंगे और यह तीन कुंदे सीधे बनाएंगे दागा अपनी द्रब तीन का एक करेंगे दागा पीछे तीन कुंदे सीधे दागा पनी द्रब तीन कुंदे एक करेंगे बना लेंगे दागा पीछे यह तीन कुंदे सीधे दागा अपनी द्रब एस स्टेज को उठाखना लेंगे यह दिखें अपना डीजाइन दिखने रगा पांचवीन सलाई यह अपनी पूरी सलाई सीधी बनानी हां में निट कर लेनी है छटी सलाई शिक्स त्रो उल्टी साइड यह भी पूरी की पूरी सलाई सीधी बनानी है उल्टी साइड है लेकिन हमें पूरी सलाई सीधी बनानी है निट करनी है यह देखें बस यह डिजाइन रिपीट होगा लेकिन अभी हमें जगेच चेंज करनी है छे सलाई हमें अपना डिजाइन से बना है पूरी सलाई को बनाएंगे अपने डिजाइन के रिपीट होगा है इसमें से यह बीट वाला पूंदा है इसके अब हम एक से तीन करेंगें यह दागा पीछे और इसके एक से तीन करेंगें इसके पूंदा उल्टा फिर हमें एक से तीन कियें अहांद गिजा उल्टा सिक्षै एक से तीन करेंगे मैं इसक्तो के से तीन करें इस quindi कैसे एक से एक से थागला मैं एक से एक से ईब हम जाग और आंख। में वार्टान से वाला छूंदा striking के शे इसम शना है कि आप पर आप दो तुम्दे ने पिसीदा देगे ताब आप तरह यह हमने एक से तीम है इन्हें पुल्टा बनाएंगे एक दो पुल्टी ताब पीछे यह हमने इस साइड पुल्टे बनाए थे इन्हें यहां पर हम सीधा बनाएंगे एक दो ताब पुल्टा इटल यूपिंड़े उडिते ताब पुल्टे आप पुल्टे पिचे यूपिंड़े इसीदे ताब पुल्टा इटल पुल्टा पिल दो स्टीज में क्लावा इस जो प्लेश कोड़ा है इचलों के ड्रेश करों सब्सक्राइब सिटी साइड नहीं तुछ में पीनों रहा है जो हम एक से टीन की है यह दो जाने ने सब्सक्राइब यहीं पैटन्स रिपीट होगा यहीं कुल्दे सीटे बनाएं यहीं पैटन्स रिपीट होगा यहीं कुल्दे सीटे यहीं पैटन्स रिपीट होगा यहीं कुल्दे सीटे कर दो। कि अच्छाइब के विए डागा के बनाएगे इनको तो तो प्रेंगे योगा एक तीन करेंगे दावा पीछे विजो इदर हम उल्टे बनाते हैं यह इदर सी बगनेंगे तो तीन कुंदे पीटे दावा पीटर तीन कुंदे करेंगे यह एक औलसम कुंदे मुझे करे सvaँ छया मुझे करें करें लीछे प्पको ऊेको कि भींहें, पात्रा कुंदे कि लेकी आत्कीना है यह सलाई अपनी पूरी पूरी सीधी बनेगी सीधी साइड है और पूरी पूरी सलाई सीधी बनानी हमें पूरी साइड यह सलाई भी पूरी हमारी सीधी बनेगी निट करनी है में पूरी सलाई यह देखे फ्रेंड्स अपने यह 12 सलाई रिपीट होंगी तो अपना डिजाइन इतना सुन्दर बन के आएगा यह देखे फ्रेंड्स बारा सलाई होंगी अपना डिजाइन ऐसा बन के आया है यह मैंने आपको दिखाने के लिए थोड़ा और बनाया है तो इन्हें हम बार बार रिपीट करेंगे तो अपना डिजाइन इतना सुन्दर बन के आएगा तो फ्रेंड्स आपको अगर मेरे डिजाइन पसंद आते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें तक यू फ्रेंड्स